ओम शांति। आज सुनते हैं प्यारे बाबा की सिक्स फैब सिक्सटी नाइन की Avyakt murli. आज की मुरली का टाइटल बहुत ही अच्छा, महिमा सुनना छोड़ो महान बनो। आज की मुरली बड़ी धारणा वाली, सचमुच 69 से शुरू की मुरलियां बहुत ही सारी मुरलियां वैसे तो धारणा वाली हैं, पर शुरू शुरू में अव्यक्त बाप दादा का पूरा फोर्स बच्चों को दे दे <laughs> इस ढंग से हर मुरली से लग रहा है। तो आज की मुरली से चार क्वेश्चन। नंबर वन, एक एक बच्चे से बाप के गुण प्रत्यक्ष हों उसके लिए मुख्य क्या प्रयत्न करेंगे? नंबर टू, माया का सामना करने में मुख्य रुकावट क्या है? नंबर थ्री, अव्यक्त स्थिति बनाने के लिए एक बात धारण करनी है और एक छोड़नी है, कौन सी? लास्ट, कौन सी तीन बातें धारण करनी है और तीन बातें छोड़नी? तो सुनते हैं 6 फरवरी उनहत्तर की मुरली। महिमा सुनना छोड़ो महान बनो। सभी याद की यात्रा में बैठे हो। पढ़ाई का सार तो समझ में आ गया ना? उस सार को जीवन में ला करके दुनिया को वह राज सुनाना है। रचयिता और रचना की नॉलेज को तो समझ गए हो, सुना तो बहुत है, लेकिन अब जो सुना है वह स्वरूप बनके सभी को दिखाना है। कैसे दिखाएंगे? आपकी हर चलन से बाप और दादा के चरित्र नजर आवें। आपकी आंखों में उसे ही बाप, उस ही बाप को देखें। यह है जो सुनना, सुना है ना, उसका स्वरूप बनने का बाबा ने तरीका बताया। आपकी हर चलन से बाप दादा और चरित्र नजर आए। आपकी आंखों में उस ही बाप को देखें। आपकी वाणी से उन्हीं की नॉलेज को सुने। हर चलन में हर चरित्र समाया हुआ होना चाहिए। सिर्फ बाप के चरित्र नहीं, लेकिन बाप के चरित्र देख बच्चे भी चरित्रवान बन जाएं। आपके चित्र में उसी अलौकिक चित्र को देखें। आपके व्यक्त रूप में अव्यक्त मूर्त नजर आवे। ऐसा पुरुषार्थ करके जो बाप दादा ने मेहनत की है उसका फल स्वरूप दिखाना है।
जैसे अज्ञान काल में भी कोई कोई बच्चों में जैसे कि बाप ही नजर आता है, उनके बोल चाल से अनुभव होता है जैसे कि बाप है। इसी रीति से जो अनन्य बच्चे हैं उन एक एक बच्चे द्वारा बाप के गुण प्रत्यक्ष होने चाहिए और होंगे। उसका मुख्य प्रयत्न क्या है? अब सुनिए तरीका जिससे बाबा के गुण प्रत्यक्ष हों। मुख्य बात यही है जो साकार रूप में भी सुनाया, क्या? याद की यात्रा अव्यक्त स्थिति में स्थित होकर हर कर्म करना है। याद की यात्रा और अव्यक्त स्थिति में स्थित होकर हर कर्म करना। अब तो बच्चों को बहुत सामना करना है, लेकिन बहुत सामना करना है। फिर बाबा ने कहा लेकिन समर्थ साथ है, इसलिए कोई मुश्किल नहीं। सिर्फ एक बात सभी को ध्यान में रखनी है, क्या? सामना करने के लिए बीच में रुकावट भी आएगी। हम्म, माया का सामना करने के लिए बीच में रुकावट आएगी। वो कौन सी चीज है? सामना करने में रुकावट कौन सी आएगी मालूम है? किसी ने कहा देह अभिमान। देह अभिमान तो एक मूल बात है, लेकिन सामना करने के लिए बीच में कामना विघ्न डालेगी। हम्म, कौन सी कामना? अब सुनिए, कामना भी बाबा ने बताई। मेरा नाम हो, मैं ऐसा हूं, मेरे से राय क्यों नहीं ली गई, मेरा मूल्य क्यों नहीं रखा। हम्म, ये अनेक प्रकार की कामनाएं सामना करने में विघ्न रूप में आएंगे। यह याद रखना, हमको कोई कामना नहीं करनी, सामना करना है। अगर कोई कामना की तो सामना नहीं कर सकेंगे। और अव्यक्त स्थिति में महान बन, बनने के लिए एक बात जो कहते रहते हैं वह धारण कर ली तो बहुत जल्दी और बहुत सहज अव्यक्त स्थिति में स्थित हो जाएंगे। वह कौन सी बात? हम अभी मेहमान हैं, क्योंकि आप सभी को भी वाया सूक्ष्म वतन होकर घर चलना है। हम मेहमान हैं ऐसा समझने से महान स्थिति में स्थित हो जाएंगे। मेहमान की बजाय जरा भी एक शब्द में अंतर कर लिया तो गिरावट भी आ जाएगी। वह कौन सा शब्द? मेहमान समझना है, लेकिन महिमा में नहीं आना है। अगर महिमा में आ गए तो मेहमान नहीं बनेंगे।
मेहमान समझेंगे तो महान बनेंगे। जरा सा अंतर, मेहमान और महिमा, लेकिन जरा सा अंतर भी अवस्था को बहुत नीचे ऊपर कर देता है। जरा सा अंतर भी। हम्म। तुम सभी को ज्ञान कौन सा देते हो? त्रिमूर्ति का। जैसे त्रिमूर्ति का ज्ञान औरों को देते हो, वैसे अपने पास भी तीन बातों का ज्ञान रखना है। तीन बातें छोड़ो और तीन बातें धारण करो। तो बड़ी इंटरेस्टिंग बाबा बता रहे हैं। हाँ, सुनना कौन सी तीन छोड़नी और किन कौन सी धारण करनी। अब ये तीन बातें छोड़ेंगे तभी स्वरूप में स्थित होंगे, सर्विस में सफलता भी होगी। बताओ कौन सी तीन बातें छोड़नी है जो सर्विस में विघ्न डालती हैं? वह छोड़नी है। एक तो कभी भी कोई बहाना नहीं देना, दूसरा कभी भी किससे सर्विस के लिए कहलाना नहीं, और तीसरा सर्विस करते कभी मुरझाना नहीं। हम्म, बहाना, कहलाना और मुरझाना, ये तीन बातें छोड़नी है। <laughs> और फिर कौन सी तीन बातें धारण करनी है? वो तो सर्वप्रसिद्ध है। कौन सी? त्याग, तपस्या और सेवा। ये तीन बातें धारणा में चाहिए। तपस्वी अर्थात याद की यात्रा और सर्विस के बिना भी जीवन नहीं बन सकती। इन दोनों बातों की सफलता त्याग के बिना नहीं हो सकती। इसलिए तीन बातें छोड़नी है और तीन ही बातें धारण करनी है। अगर इन तीन बातों की धारणा हुई तो क्या बन जाएंगे? जो आपका गायन है ना, वही स्वरूप बन जाएंगे। यहाँ आबू में भी आपका गायन है, किस रूप में और कौन सा रूप यादगार है? तपस्या के साथ साथ और भी कोई मुख्य रूप का यादगार है? जिन्होंने दिलवाड़ा मंदिर ध्यान से देखा होगा उन्हें याद होगा। जैसे तपस्वी हैं तो त्रिनेत्री भी हैं। तपस्या के साथ साथ याद त्रिमूर्ति की है। तो जैसा यादगार है त्रिनेत्री का, ऐसा बनना है। तीसरा नेत्र कौन सा है? ज्ञान का। ज्ञान का तीसरा नेत्र ही यादगार के रूप में दिखाया है। तपस्वी और त्रिनेत्री, तीसरा नेत्र कायम होगा तब ही तपस्वी बन सकेंगे। अगर ज्ञान का नेत्र गायब हो जाता है तो तपस्या भी नहीं रह सकती। इसलिए अब त्रिमूर्ति शब्द को भी याद करके धारणा में चलेंगे तो वह बन जाएंगे।
जो शक्तियों का गायन है, जो प्रभाव है, वह देखने में आएगा। अभी गुप्त है। अभी तक शक्तियां गुप्त क्यों हैं? क्योंकि अभी तक अपने सम्मान, अपनी सर्विस और अपनी श्रेष्ठताएं अपने से ही गुप्त हैं। अपने से ही गुप्त होने कारण सृष्टि से भी गुप्त है। जब अपने में प्रत्यक्षता आएगी तब सृष्टि में प्रत्यक्षता होगी। हम्म, फिर बाबा ने अभी शिवरात्रि का जो पर्व आ रहा है उनको और भी धूमधाम से मनाना है, बड़े उमंग और उल्लास से परिचय देना है, क्योंकि बाप के परिचय में बच्चों का परिचय आ ही जाता है। हम्म, तो फिर बाबा ने कहा कि अब शक्तियों को साइलेंस की शक्ति से गोले फेंकने हैं। <laughs> शुरू शुरू में शक्तियों की ललकार ही चलती थी ना, लेकिन बीज रूप स्थिति में स्थित रहेंगे तो अनेक आत्माओं में समय की पहचान, बाप की पहचान का बीज पड़ेगा। अगर बीज रूप स्थिति में स्थित ना रहे, सिर्फ विस्तार में चले गए तो क्या होगा? ज्यादा विस्तार से भी वैल्यू नहीं रहेगी, व्यर्थ हो जाएगा। ठीक है ना? इसलिए बाबा ने कहा, जैसे शुरू शुरू में बाबा ने बाबा को देखते थे, क्या याद है? खास अपनी तबीयत को भी ना देख करके क्या सबूत दिया? अपनी शारीरिक स्थिति को ना देखते भी कितना समय खास सर्च लाइट देते थे, कितना समय स्नेह का सबूत दिया, कर्म करके दिखाया वही करना है। अमृत वेले जैसे साकार रूप में करके दिखाया वैसे ही बच्चों को करना चाहिए, नहीं तो अब तक यही रिजल्ट देखी। इस बात में अपने को दिल खुश कर लेते हैं, उठे और बैठे, लेकिन वह रुहाव शक्ति स्वरूप की स्मृति नहीं रहती। रूप के बदले क्या मिक्स हो जाता है? सुस्ती। तो सुस्ती मिक्स होने से मुलाकात करते हैं लेकिन लाइन क्लियर नहीं होती, इसलिए मुलाकात से जो अनुभव होना चाहिए वह नहीं कर पाते हैं। मिक्सचर है। यहाँ शुरू करेंगे तो मधुबन वासियों को देख सब करेंगे। मधुबन निवासी जो खास स्नेही है उनको खास सेक्रीफाइस करना है। स्नेह में हमेशा सेक्रीफाइस किया जाता है। अच्छा, बच्चों को बहुत बहुत याद प्यार और ओम शांति। तो आज की मुरली में हम्म, तीन शब्द खास।
क्योंकि कोई एक बात ऐसी पकड़ लो जिसको अच्छी तरह से धारण करना है, नहीं तो केवल श्रवण हो जाता ना। तो तीन बातें जो बाबा ने कही ना, तीन छोड़नी है और तीन धारण करनी है। हाँ, बहाना, बहाना दे देंगे। बाबा ने कहीं भाई कभी कभी कहा है ना कि मेरा पेट दर्द है, हम्म, सिर दर्द है, ये बहाना ही है ना। बच्चे अब कौन सा थर्मामीटर लाएं, पेट दर्द का, सिर दर्द का, टांग दर्द का, लेकिन असली तो मन में दर्द है, <laughs> मूड ठीक नहीं है, अंदर की अवस्था ठीक नहीं है। तो बहाना बाजी बाबा ने कहा इसमें बहुत होशियार हैं कई बच्चे, तो बहाना कभी नहीं बनाना। बहाना बनाना, सेवा में बहाना देना माना अपनी तकदीर को लकीर लगाना। हाँ, तो भले सच्ची बात कह देवें तो कोई हर्जा नहीं, पर बहाना ना बनाओ, क्योंकि एक पाप भी हो गया, झूठ बोला। सच सच कि मेरी अभी मानसिक अवस्था ठीक नहीं है, हो जाएगी, मैं जरूर सेवा करूंगा, जरूर करूंगी, थोड़ा सा। हम्म, और पहले तो ये भी कहने का मौका ना मिले, कारण सेवा करेंगे तभी अवस्था ठीक होगी। दिल से प्यार से सेवा करने लग जाओ तो एक बहाना कभी नहीं देना। बाबा ने भेजी है ना सेवा, तो सेवा में बहाना क्यों देवें। फिर कईयों को कहलाने की खास आदत है, कोई किसी का मैसेज आए कि ये उसको जरूरत है, ये काम आप कर देंगे, कर देंगे, उसे कहो मेरे से बात करे। असली तो पीछे बात है कहलाना, मेरे को कहे, फिर चलो एक बार कह भी दे, चलो ठीक है, डायरेक्ट कहना भी चाहिए इधर उधर से मैसेज देने की बजाय। परंतु फिर कईयों को हैबिट है, दो तीन बार जब तक वो ना कहें कर दो ना, ये काम मैंने कहा था, है भाई जी दीदी जी ये कर दो ना, फिर फिर दोबारा कहेंगे, फिर रिमाइंड कराएंगे, बार बार कहलवा के फिर काम करना, सेवा करना। आप सोचो क्या दुआओं के पात्र बनेंगे हम? सोचें जरा, क्यों हम ऐसा करें। हाँ ना, छोटों को बड़ों को कहलवाना चाहिए। बड़े बार बार कहते हैं करो, ये जरूरत है इस वक्त आपकी, जरूर करो। परंतु तीन चार बार उसे करेंगे, अप्रिशिएट कहेंगे, अप्रिशिएट करेंगे, फिर कहीं वो करने लगते। तो ये ठीक नहीं है ना। ना छोटों को बार बार कहलवाना चाहिए, ना ही हम बड़ों को भी कहलवाना चाहिए। अरे सेवा तो भगवान भाग्य भेजता है, तो क्यों किसी को सुख देने का मौका मिले, हमें छोड़ना नहीं चाहिए, कहलवाना कभी नहीं चाहिए। तो एक बाबा ने कहा बहाना देना, एक कहलाना और एक मुरझाना। स्थिति मुरझाए क्यों? जो बाबा कहते हैं ना, जान चली जाए तो खुशी ना जाए, तो ऐसी स्थिति होनी चाहिए ना।
फिर बाबा ने तीन चीजें ही धारण करने के लिए कहा, त्याग, तपस्या, सेवा, ये तीन चीजें धारण करके। तो बाबा ने कहा देखो, त्याग में सबसे नंबर वन, क्यों वो करे ना त्याग, मैं ही करूं हर वक्त। त्याग में मुझे त्यागी बनना, जो त्याग करेगा वो भाग्यवान। और तपस्या के बिना सेवा सफल होने वाली नहीं, तपस्या का बैलेंस जरूर बना के। और सेवा, जिस दिन सेवा नहीं की, जो बाबा ने अभी भी कुछ दिन पहले कहा, आठ घंटा ये सेवा का कम से कम चार्ट बनाओ, चाहे मनसा सेवा, चाहे स्थूल सेवा, चाहे कर्मणा सेवा, कोई भी सेवा, वाचा सेवा, तो चलो आठ बनाओ, कुछ कम बनाओ, लेकिन बनाओ तो सही। कईयों का सारा दिन अकाउंट ही नहीं खुलता सेवा का। <laughs> रात को चेक करके सोना चाहिए, आज कितना घंटा योग में और कितना घंटा सेवा में लगाया। ये दो ही चार्ट रख लो बस, फिर बेड़ा पार हो जाएगा। तो तीन बातें ध्यान रखनी है, छोड़नी है, और तीन बातें ही धारण करनी। अच्छा, ओम शांति।
ओम शांति। एक ज़रूरी सूचना, पानीपत के ज्ञान मानसरोवर रिट्रीट सेंटर में 21 और 22 अक्टूबर को एक विशेष प्रोग्राम थॉट्स कैफे का रखा गया है, जिसमें इंडिया भर से अच्छे-अच्छे फैकल्टी पधारेंगे और वो विभिन्न टॉपिक्स पर आपको ट्रेन करेंगे। यह कार्यक्रम हिंदी में होगा। आपको बता दें, इसमें सीटें लिमिटेड हैं, इसलिए अगर आप अटेंड करना चाहते हैं तो शीघ्र ही रजिस्ट्रेशन कराएं। रजिस्ट्रेशन के लिए मोबाइल नंबर नोट कर लें, nine eight one three seven four six seven nine eight, nine eight one three seven four six seven nine eight.
और अब यह एक बहुत अच्छी वीडियो भी ज़रूर देखें।